दोस्तों, आप देख सकते हैं कैसे यह हमारा स्पार्क कर रहा था। और जब इस पर हम लोड देते हैं तो लोड देने पर हमारा इसमें धुआँ से निकलने लगता है। तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे इसमें क्या प्रॉब्लम है और इसको हम सही करेंगे। तो सबसे पहले हम दोनों कार्बन को बाहर निकाल लेंगे। यहाँ पर तीन स्क्रू लगे हैं तो तीनों स्क्रू को खोल लेंगे, उसके बाद दोस्तों इसको बॉडी को बाहर निकालेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यह हमारा कॉयल है और आर्मेचर है। तो कॉयल देखने के लिए दोस्तों यहाँ पर दो स्क्रू लगे हैं, इसको भी हम बाहर निकालेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये हमारा कॉयल दोस्तों जल चुका है और ये हमारा आर्मेचर दोस्तों अभी सही है, खाली इसका दोस्तों धागा ख़राब हो गया है। तो अब हम इसका दोस्तों कॉयल को बाहर निकालेंगे। तो यहाँ पर भी दोस्तों स्क्रू लगे हैं, तीन स्क्रू लगे हैं, इसको हम खोल लेंगे। इसको हम दोस्तों कवर को बाहर निकाल लेंगे। फिर उसके बाद दोस्तों इसमें कॉयल की दो वायर होती हैं तो इसको हम खोल लेंगे और बाहर निकाल लेंगे कॉयल की वायर को। एक स्क्रू ड्राइवर से दोस्तों हम इसका स्प्रिंग को बाहर निकाल देंगे कार्बन होल्डर में जो लगा रहता है। फिर उसके बाद दोस्तों इसको इस तरह हम पटक देंगे तो यह हमारा फील्ड कॉयल बाहर आ जाएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यह हमारा फील्ड कॉयल बाहर आ गया है। फील्ड कॉयल दोस्तों बहुत ही काला हो गया है और ये हमारा फील्ड कॉयल जल गया है। अब हम दोस्तों फील्ड कॉयल नया लगाएंगे। ये हमारे पास सी एम फाइव का फील्ड कॉयल है नया, तो इसको हम दोस्तों लगाएंगे। इसका फील्ड कॉयल दोस्तों एस बी का भी लग जाता है, लेकिन ये स्टेटर दोस्तों इसका छोटा होता है, इसीलिए दोस्तों हम एस बी का फील्ड कॉयल नहीं लगाएंगे। ये सी एम फाइव का कॉयल है तो इसी को हम दोस्तों लगाएंगे। अब हम फील्ड कॉयल को दोस्तों लगाएंगे तो फील्ड कॉयल को दोस्तों इस तरह हम बराबर से रख देंगे। फिर उसके बाद दोस्तों अंगूठे की मदद से इसको हम नीचे को ठेलेंगे तो ये हमारा दोस्तों बिल्कुल आसानी से नीचे चला जा रहा है। इसी तरह दोस्तों हम इसको फील्ड कॉयल को लगा देंगे। उसके बाद दोस्तों हम एक दो स्क्रू ड्राइवर की मदद से दोस्तों इसका कार्बन होल्डर की जो स्प्रिंग होती है इसको हम लगाएंगे। इसमें लगाने में दोस्तों थोड़ी सी मेहनत हो सकती है क्योंकि ये जल्दी से लगता नहीं है। अब हम दोस्तों सेफ्टी कवर को लगाएंगे तो ये सेफ्टी कवर को लगाकर और दो स्क्रू से इसको हम टाइट कर देंगे। इससे हमारा फील्ड कॉयल भी पकड़े रहता है और सेफ्टी कवर भी लग जाता है। अब हम दोस्तों इसका कनेक्शन कर देंगे। कि इसका कनेक्शन करना बिल्कुल आसान है दोस्तों, एक स्विच में लगा देंगे और एक मेन लाइन में लगा देंगे। तो ये हो गया। उसके बाद इसको हम सेट कर देंगे। अभी ये हमारा सब कुछ हो चुका है। अब दोस्तों इसको हम आर्मेचर को लगा देंगे। अभी आर्मेचर का दोस्तों इसमें का धागा टूटा हुआ है तो इस धागे को जो हमारा बाहर है इसको हम धागे को काट देंगे।
अब हम दोस्तों आर्मेचर को लगा देंगे, इसको बॉडी में लगा देंगे। बॉडी में लगाने के बाद दोस्तों तीन स्क्रू होते हैं तो तीन स्क्रू लगाकर इसको हम अच्छे से टाइट कर देंगे। स्क्रू टाइट होने के बाद दोस्तों इसको हम चेक भी कर लेंगे कि ये हमारा फ्री है कि जाम। उसके बाद दोस्तों ये हमारा कार्बन है, इस कार्बन को लगा देंगे और कैप को अच्छे से टाइट कर देंगे। अभी हमारा सी एम फाइव रेडी हो चुका है। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और मशीन को चलाकर दिखाते हैं।